आईफोन वर्टसप स्टेटस ओडियो ओवरलैपिंग प्रॉबलम हेलो कई वलकम बैक टो ने वीडियो आईफोन के वर्टसप पे कुछ इशु देखने को मिलने कि जैसे आप सभी किसी भी वर्टसप चेटस को सीन करते हैं तो वहाँ पे जो ओडियो है वो ओवरलैप हो रही टैप on the settings इसने पहले वर्टसप पे एक update रॉलाट की गई थी उसमें आपको एक new feature एड कर दी गई थी कि यदि आप किसी को वर्टसप पे वीडियो कॉल करते हैं तो आप easily उसको साथ के साथ साथ स्विच कर सकते हैं यानि कि minimize कर सकते हैं multitasking कर सकते हैं अगर आपको यहाँ पे वीडियो कॉल आती है तो यहाँ पे आपकी जो वीडियो कॉल भी प्ले होगी प्लस आप कोई दूसरे work भी कर सकते हैं अपने आईपॉंस के जरिए तो बट उस update के बाद ही देखने को आ रहा है कि आप जगी अपनी वर्टसप स्टेटप पर जाते है वर्टसप में स्टेटस के जो साउंड है और लाप प्रॉब्लम को राइट तो फटा फट से हम सलूशन की दरफ बढ़ते हैं एंड कैस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले प्लीज में कि चैनलों को सब्सक्राइब कर लें आपको पता है कि चैनल पर सिर्फ और सिर्फ आपको अपडेट देख लेना है जैसे कि आपको बताना चाहूंगा यह जो अपडेट आई है उसके बाद दोस्तों देखने को मिल लिए ओडियो में प्रॉम्स तो इसके कई सलूशन यही है कि आप सभी फर्स और अपने आइफोन को अपडेट रखें लेटेस्ट वर्जन जैसे आप सब्याबे वर्जब को सर्च करते हैं तो इसको आप एक बार चेक कर लें कि आपका जो वर्जब है यह भी अप्टूडेट होना चाहिए आपको बताना चाहूंगा दोस्तों आप सभी चेक कर सकते हैं इंट्रोडेसिंग वोई स्टेटस यू के नाओ रिकोर्ड यह जो भी फीचर्स हैं इसके बाद ही दोस्तों आपकी जो पॉर्जब हैं देखने को मिली है तो इससे बैटर है कि आप सभी अपने एक बारी जो वर्जब है इसको अप्टूडेट भी कर लें आपको वर्जब अप्लिकेशन को भी अप्टूडेट कर लेना है क्योंकि यह जो प्रॉम्स हैं अप्डेट के पार डैफिनियटिफ विक्स आउट हो जाएंगी तो मुझे काफी सारी inquiries and comments है कि उनकी वर्जब है ओडियो प्रॉम्स देखने को मिली है status में तो मैंने इसका जो solution है यही निकाला है कि दोस्तों पहला है कि आपको एक बार चेक करें अपने आइफॉन की settings में जाके software version second है कि अपने आइफॉन को जो है जो आप WhatsApp यूज़ करते है आइफॉन में इसको भी up-to-date कर ले एप स्टोर से तो यह है दोस्तों सिंपल साइस का solution कुछ ज़्यादा complication नहीं ज़स्ट एक बार एपडेट चेक कर ले और यह problem 100% fix out हो जाएगी